हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम फिर से इंडिया के और एक टॉप pharmacy college के बारे में बात करने वाले हैं। इस बार जो college होने वाला है वो है SRM Institute of Science and Technology. अगर आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हो तो आपको पता होगा कि इन the past ऐसे कई सारे कॉलेजेस के रिव्यू मैंने ऑलरेडी कर दिया है with the students of that colleges themselves. अगर आपको वो सारे वीडियोस देखना है तो आप आई बटन में जाके देख सकते हो। फिलहाल तो हम इस वीडियो में एसआरएम के बारे में ही बात करेंगे। अब ये जो वीडियो होने वाला है ये वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होगा from my last three videos about college reviews. Number one ये तो होगा कि इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ m pharm नहीं, मैं b.pharm और m pharm दोनों को ही कवर अप करूँगा। And number two will be कि ये वीडियो में जो कंप्लीट डिस्कशन होने वाला होगा ये पूरा ही आपको मेरे वॉइस में सुनाई देगा। इस college का कोई भी स्टूडेंट इस वीडियो में फीचर नहीं होंगे, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि इस college का कोई स्टूडेंट इस वीडियो मेकिंग में, ये college रिव्यू के ओवरऑल डिस्कशन में इन्वॉल्व नहीं है। Subhajit Mandal, a m pharm student who has recently passed out from this very college, has actually helped us in making this video. उन्होंने ही हमको इस college के जितने सारे डिटेल डिस्कशन है वो सब प्रोवाइड किया है। हमने उनके साथ बहुत टाइम से बात किया है, हमने जाना है इस college के बारे में, हम सारे informations, authentic informations gather up किया है और आज इसको इस वीडियो के फॉर्मेट में हम आपको प्रेजेंट करने वाले होंगे। We really thank Subhajit Mandal for this. So enough of this now, अब चलते हैं हम वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले लेट्स रोल द इंट्रो। अब ये SRM Institute of Science and Technology सिर्फ और सिर्फ एक pharmacy college नहीं है, बल्कि ये इंडिया का टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ में से एक है, जहाँ पे ओवर 50,000 स्टूडेंट्स पढ़ाई करता है and they have also over 3,000 faculties across all campuses. इस college का टोटल 4 कैंपस है, जिनमें से 3 कैंपस इन और अराउंड चेन्नई में है और एक कैंपस दिल्ली में है। इस college में pharmacy के अलावा आप engineering, law, medical sciences, agricultural sciences, medical lab technology ऐसे बहुत सारे कोर्सेज में ही खुद को एनरोल कर सकते हो। अब चलिए बात करते हैं इस college के एन आई आर एफ रैंकिंग्स के बारे में। अब ओवर द ईयर्स इस college का जो एन आई आर एफ रैंकिंग है वो बहुत ही अच्छा रहा है। 2017 में इस college का रैंक था 9, 2018 में 27, 2019 में 14 और 2020 में 19। तो आप समझ ही सकते हो इस college का जो एन आई आर एफ रैंक है उस हिसाब से ये college कंसिस्टेंटली बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो चलिए जान लेते हैं कि pharmacy के कौन से कौन से कोर्सेज इस college में अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप B pharm, M pharm, P H D और फार्म डी सारे ही कोर्सेज आप कर सकते हो। एक बात बता दूँ, फार्म डी जो कोर्स है वो पोस्ट बैकलॉरिएट कोर्स नहीं है। यहाँ पे आपको वो 6 साल का पूरा under graduate course pharm D का करना पड़ता है। इससे ज़्यादा मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं बताने वाला, क्योंकि ये वीडियो में मैं फार्म डी के बारे में डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। That would be a complete separate video होने वाला होगा, क्योंकि Pharm D is a complete different ball game in pharmacy.
तो यहाँ पे जो m pharm है इसका कौन सा कौन सा स्पेशलाइजेशन अवेलेबल है मैं आपको बता दूँ। Pharmaceutical chemistry, pharmaceutical analysis, pharmaceutical biotechnology, pharmaceutics, pharmacology, pharmacognosy, pharmacy practice और रेगुलेटरी अफेयर्स, इन सब कोर्सेज में आप अपने m pharm स्पेशलाइजेशन कर सकते हो। तो चलिए जान लेते हैं कि इस college में b.pharm या m pharm courses में घुसने के लिए आपको क्या-क्या eligibility criteria को फुलफिल करना पड़ेगा। तो नंबर वन, b.pharm के लिए आपको प्लस टू पास आउट होना पड़ेगा विथ पीसीबी और PCM with a minimum aggregate 50% marks. उसके साथ साथ आपको SRMJEEH UG ये एग्जाम आपको क्रैक करना पड़ेगा। उसी के बाद आपको इस college में एडमिशन मिलेगा। तो चलिए अब हम आते हैं m pharm की तरफ। m pharm में घुसने के लिए आपका जो मिनिमम eligibility criteria होना पड़ेगा वो है आपको bachelor of pharmacy pass out होना पड़ेगा with minimum aggregate marks of 50% in your graduation. और तो और आपको SRMJEH PG exam भी देना पड़ेगा in order to get admission into this college. अब इसी से जुड़े एक और नोटिफिकेशन मैं आपको देना चाहूँगा। SRMJEH का UG और PG exam का जो एप्लीकेशन है वो अभी चल रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी जाके अपने आप को अप्लाई कर लीजिए। आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने एक वेबसाइट का लिंक दे रखा है, ये वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप जल्दी से जल्दी जाके इसका अप्लाई कर ले अगर आपको b.pharm, m pharm या फार्म डी कोई भी एक कोर्स में इस college में घुसना है तो। लास्ट डेट जो एप्लीकेशन का है वो है थर्टीएथ जून, तो आप जल्दी कर लीजिए। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस college के फ़ीस के बारे में। इस college का जो फ़ीस है वो डिपेंड करता है on the campus and also अगर आप m pharm के लिए इस college में जा रहे हो तो स्पेशलाइजेशन के ऊपर। इस college के b.pharm के लिए जो फ़ीस है वो अराउंड 1.5 लैक्स है पर ईयर, और इस college जो m pharm है वो एवरेज में आप पकड़ सकते हो 1.75 लैक्स पर ईयर। अब मैंने पहले भी कहा कि ये ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता है depending on the campus and also depending on the specialization you are opting for. तो चलिए बात कर लेते हैं इस college के प्लेसमेंट सिनारियो के बारे में। तो लास्ट थ्री इयर्स में जो भी कंपनीज इस college में आया है उनमें से max companies either from the field of marketing और from the field of pharmacovigilance है। तो टॉप रिक्रूटिंग जो कंपनीज है वो है Mylan laboratories, Nestle, Cipla, doctor Reddy's, Accenture and Bioclinica. कभी-कभी कुछ R and D companies like Zifo and Biocon ये भी आ जाते हैं for recruiting b.pharm students. और m pharm के लिए जो मैक्स कंपनीज इस college में आते हैं वो जनरली आते हैं from the field of R and D, pharmacovigilance and scientific writing. Top recruiting companies include Mylan laboratories, Accenture, IQVIA, Zifo, Biocon and Bioclinica. और कुछ कंपनीज जैसे सिंजीन, एसीएल टेक्नोलॉजीज भी इस college में आते हैं।
तो चलिए बात कर लेते हैं इस college के रिसर्च प्रोस्पेक्ट के बारे में। इस college का जो रिसर्च अपॉर्चुनिटी है वो बहुत ही अच्छा है, both for B Pharm and M Pharm students. अब नॉर्म के हिसाब से तो आपको पता ही है कि b.pharm और m pharm स्टूडेंट्स को अपने फाइनल ईयर में एक रिसर्च प्रोजेक्ट करना पड़ता है, लेकिन उसके अलावा भी वो चाहे तो कोई और गवर्नमेंट या प्राइवेट रिसर्च लैब में अपना रिसर्च वर्क कर सकता है, अपना कोई डिफरेंट प्रोजेक्ट कंटिन्यू कर सकता है। और इसके चलते ही वो लोग बहुत सारे ऐसे सोफिस्टिकेटेड एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंट्स भी यूज़ करेंगे जो बाद में जाके उस पर्टिकुलर सेक्टर में उनका स्किल्स डेवलप कर देगा।
तो चलिए बात करते हैं इस college के कैंपस और फैकल्टी के बारे में। तो SRM Institute का जो मेन कैंपस है एट KTR near Chennai, वो 250 एकर्स का एक कैंपस है और वहाँ पे सारे लेटेस्ट फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। Some of them include video conferencing, जिससे कि SRM के जितने सारे बाकी कैंपसेस है वो इंटरकनेक्टेड रहता है। फिर वायरलेस एनेबल्ड लैब भी यहाँ पे मौजूद है। उसके साथ साथ high capacity 32 Mbps internet connectivity यहाँ पे यहाँ पे अवेलेबल रहता है थ्रू मल्टीपल फाइबर लिंक्स। इस college में एक ताज्जुब कर देने वाली लाइब्रेरी भी है, क्योंकि it is a 16 storied building with IT support and a reading hall. Students चाहे तो इस लाइब्रेरी में college के बाद रह सकते हैं अप टू 8 PM। Also इस college का जो ऑडिटोरियम है, टीपी गणेशन ऑडिटोरियम, ये एशिया का one of the largest auditoriums है with a seating capacity of over 4500 people. Faculty की बात करें तो इस college का जो फैकल्टी है वो बहुत ही अच्छा और सपोर्टिव है। एक ही प्रॉब्लम है कि यहाँ के जो फैकल्टी मेंबर्स है वो जनरली स्टूडेंट्स के साथ इंग्लिश या फिर तमिल में कम्युनिकेट करते हैं, तो नॉर्थ इंडिया के बच्चे को थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है उनके साथ कम्युनिकेट करने में, लेकिन बाकी overall they are really good and they are really supportive. तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस college के merits और demerits के बारे में। अब merits की बात की जाए तो ऑलरेडी मैंने बहुत कुछ डिस्कस कर दिया है इस college के merits के हिसाब से, तो उसी को चलिए थोड़ा सा रीइटरेट करते हैं। इस college का हमने जो कहा कि लाइब्रेरी जो है या फिर आपका ऑडिटोरियम है या फिर इस college का खुद का रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो पार्क है, ये सब कुछ आपके स्टडी के एक्सपीरियंस को ही एनरिच करेगा। और तो और इस college के कैंपस में अगर आप रह रहे हो तो फिर आपको ये भी जानना चाहिए कि ये college के कैंपस खुद में ही एक शहर है। यहाँ पे आपको चर्च, मॉस्क, टेंपल या फिर बैंक, एटीएम और कुछ भी चाहिए तो यहाँ पे मिल जाएगा। इस कैंपस के अंदर दो बैंक्स अवेलेबल है और तीन एटीएम्स भी अवेलेबल है। अलॉन्ग विथ it इस college में 15 कैंटीन्स भी अवेलेबल है। तो ये बहुत ही अच्छा एक चीज़ है। Number two would be I believe कि यहाँ का प्लेसमेंट जो अपॉर्चुनिटी है वो बहुत ही सही है, बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी मिलने वाला होगा। मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया कि कितना प्लेसमेंट कैसा मिलता है, तो you can surely opt for this college if you want a good placement after M Pharm और B.pharm.
तो चलिए बात कर लेते हैं इस college के कुछ demerits के बारे में। इस college का खुद का एक ड्रेस कोड है। The male students can only wear formal shirts with formal pants with shoes और सैंडल्स, और जो फीमेल स्टूडेंट्स है वो सिर्फ फॉर्मल कुर्ता पहन सकते हैं विथ सिंपल सैंडल्स। इसके अलावा एक स्टूडेंट कोई भी फैंसी ड्रेस, जीन्स या फिर टी शर्ट तक नहीं पहन सकते। नंबर टू वुड बी इसका जो college टाइमिंग है ये थोड़ा सा एक प्रॉब्लमेटिक है। एट ए एम से लेके फोर पी एम तक ये college पूरा चलेगा और ट्वेल्व पी एम से लेके वन पी एम तक एक रिसेस तक टाइम होता है। तो यही थोड़ा सा बहुत ही long hours of college time है, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। नेक्स्ट, यहाँ पे यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में अपीयर करने के लिए एट्टी परसेंट अटेंडेंस मिनिमम है। और तो और अगर आप कोई क्लास मिस करते हो तो आपके पेरेंट्स को भी एक नोटिफिकेशन चला जाएगा। एंड लास्टली, ये college का नहीं है, ये जहाँ पे ये college एग्जिस्ट करता है उसी का एक डीमेरिट आप कह सकते हो कि अगर चेन्नई में आप जा रहे हो फ्रॉम नॉर्थ इंडिया तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ेंगे। इसका क्लाइमेट बोल लो या फूड इश्यूज बोल लो, बहुत सारे ही चीज़ें होगा, लेकिन वो सब college से रिलेटेड नहीं है तो मैं उसको ऐसे डीमेरिट नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन हाँ वो भी डीमेरिट तो एक है। तो इसी के साथ ख़त्म होता है हमारा college review about SRM Institute of Science and Technology for Pharmacy. तो अगर आप इस college में एडमिशन लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर पहले देख लेना, और इससे जुड़े जितने सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ज़रूर वो चेक कर लीजिएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए PharmaGeek चैनल को। Thank you, bye bye.